आप अपने पैरों की गंदगी किस तरीके से घर के सामान से ही दूर कर सकते हैं। साफ सफाई नहीं करते हैं अपने पैरों की तो आपको आने वाले समय में इससे प्रॉब्लम हो सकती है। प्रॉब्लम क्या होगी कि आपके पैरों में फंगस की प्रॉब्लम हो जाएगी और फंगस आपको पता है इतनी आसानी से पीछा छोड़ती नहीं है। कई लोग जो है हील पहनते हैं तो उनके जो है इस साइड तो पैर उनका ब्लैक हो जाता है, बाकी उनका पैर वाइट रहता है। तो उस जो ब्लैक पेन है उसको हम किस तरीके से दूर कर सकते हैं ये भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगी। प्लस आपके जो ये जो आपकी पैर की उंगलियाँ हैं इन पर जो ये कालापन जमा हुआ है इसको कैसे आप दूर कर सकते हैं, या आपके जो नेल्स के साइड में कालापन जमा रहता है या फिर आपकी एड़ियों में दरारों में जो गंदगी जमी रहती है उसको आप किस तरीके से साफ कर सकते हैं, किस किस इंग्रेडिएंट का यूज़ होगा, ये सब मैं आज आपको वीडियो में बताऊंगी। क्या क्या स्टेप होने चाहिए, कितने टाइम के लिए कितना स्टेप हमने कितनी देर के लिए करना है, ये सब आपको आज इस वीडियो में मैं करके दिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, आपने एक स्मॉल टब लेना है और टब के अंदर अपने पैरों को रखना है और सबसे पहले जो है आपने तेल के साथ थोड़ी सी अपने पैरों की मालिश करनी है ताकि आपके जो पैरों पर गंदगी है वो तेल की चिकनाहट की वजह से जो है बहुत ही लूज पड़ जाए। तेल लगाने के बाद आपने क्या करना है, टब के अंदर आपने एक चम्मच जो है आपने बेकिंग सोडा लेना है, उसको टब के अंदर डाल देना है और एक ही चम्मच जो है आपने नमक लेना है, नमक को भी जो है आपने उसे बेकिंग सोडे में मिला देना है। उसके बाद जो है आपने आधा जो है नींबू लेना है और इसको जो है आपने मिक्स कर देना है। और इसके बाद जो है आपने शैम्पू लेना है, एक शैम्पू, आप शैम्पू कोई भी शैम्पू इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपने ये शैम्पू यहाँ पर लेना है और शैम्पू को भी जो है आपने इसी में मिला देना है। ये चार चीज़ें मिलाने के बाद आपने जो है इसके अंदर गुनगुना पानी डाल देना है। पानी आपने ज़्यादा गर्म नहीं रखना है, आपने बिल्कुल गुनगुना पानी रखना है। अगर ज़्यादा गर्म पानी होगा तो वो आपके पैरों की स्किन को जो है जला देगा, तो इसलिए आपने जो है गुनगुने पानी का इस्तेमाल करना है। अब ये देखिए गर्म पानी के अंदर मैं थोड़ा सा ठंडा पानी मिला रही हूँ ताकि ये पानी जो है बिल्कुल गुनगुना हो जाए। आपको मैं बता दूं, नींबू जो होता है उसके अंदर विटामिन सी होता है, जो हमारे पैरों की क्या हमारे फेस की गंदगी, जहाँ भी हमारा कालापन होता है फेस पे या स्किन पे, तो उसको जो है दूर करने के अच्छे से काम आता है। बेकिंग सोडा भी हमारे शरीर पर पीलापन हो या फिर दांतों में पीलापन हो, कहीं पर भी हो तो उसको भी साफ़ करने के ये काम आता है। तो इसलिए हमने इन सब इंग्रेडिएंट का इसके अंदर यूज़ किया हुआ है। इसके बाद क्या करना है, आपने अपने इंग्रेडिएंट्स को मिलाने के बाद अपने दोनों पैरों को इसके अंदर पानी में आपने डाल देना है। और ये जो पानी के अंदर आपने अपने पैरों को 10 मिनट तक जो है आपने डाल के रखना है। ये देखिए, और पानी में आपने गुनगुने पानी में अपने पैरों को 10 मिनट तक जब आप डाल रहे हो तो आपने अपने पैरों की अच्छे से मालिश करनी है इस तरीके से।
मालिश करने के भी स्टेप्स हैं जो मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले आपने जो है अपनी हैंड्स का यूज़ करना है और एक हैंड से दूसरे हैंड को बिल्कुल soft तरीके से, ये देखिए ऊपर से लेके आपने नीचे तक अपने पैरों की इस तरीके से आपने मालिश करनी है। और याद रहे आपके जो पैर है वो आधे पानी में होने चाहिए और आधे ऊपर की साइड होने चाहिए। और मैं आपको बता दूं, हमने जो इसके अंदर बेकिंग सोडे का यूज़ किया है, ये आपकी एड़ियों के लिए भी बहुत अच्छा है। कई लोगों की एड़ियाँ जो है फटी होती हैं, जिस वजह से उनकी एड़ियों में जो है मैल जम जाता है, तो वो मैल हटाने के लिए भी जो है ये एक बहुत ही अच्छा इंग्रीडियंट्स है बेकिंग सोडा। उसके बाद आपने जो ये नींबू लिया था, हमने हाफ नींबू जो लिया था, इस नींबू से हमने अपने पैरों की जो है मालिश करनी है इस तरीके से। ये देखिए, ये आपके विटामिन सी का एक बहुत अच्छा ये स्रोत है। तो ये देखिए, यहाँ देखिए आप जैसे जैसे कर रहे हैं ये आपके पैरों का कालापन उतर रहा है। देखिए उंगलियों पर, ये पैर की जो उंगलियां हैं इनको ऊपर की साइड लाना है और इसी नींबू से आपने जो है इस तरीके से अच्छे से मालिश करनी है अपने पैरों की। ये 10 मिनट तक आपने ये प्रोसीजर बहुत अच्छे से करना है, बहुत ही soft तरीके से करना है। और आप जो है इसी नींबू को अपने एड़ियों के, जिन लोगों की एड़ियाँ फटी हुई हैं वो लोग भी इसका इस्तेमाल अच्छे से कर सकते हैं। पैरों में जो है छोटे छोटे ब्लैंकेट्स हो जाते हैं या कहीं कहीं हमारे गंदगी जमी होती है तो वो भी जो है इससे निकल जाएगी। प्लस मैं आपको बता दूं, जिन लोगों के पैरों पर बाल होते हैं वो फीमेल रिमूवर होता है, उसका यूज़ करके अपने बालों को साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपने 10 मिनट तक मसाज करनी है। उसके बाद आपने अपने पैरों को अच्छे से धो लेना है उसी पानी से। उसके बाद जो है आपने पैरों को बाहर निकाल लेना है। ये देखिए आप इस पानी को देख सकते हैं, ये पानी कितना पीला हो गया है। इस पानी के अंदर सारी गंदगी आ गई है, पैरों की जितनी भी गंदगी थी। इसके बाद आपने दही लेनी है और दही आप उतनी ही लें जितने कि आपके पैरों पर यूज़ हो सके। तो आपने दही को ले लेना है और दही से जो है अपने पैरों की आपने मालिश करनी है अच्छे से। दही जो है ये एक खट्टी चीज़ है, तो खट्टी चीज़ जो भी हो वो जो है हमारे गंदगी को यानी कालेपन को, हमारे शरीर का कहीं भी कोई भी कालापन हो तो उसको काटने के लिए बहुत अच्छा स्रोत होते हैं दही। और इस पे मालिश करने का तरीका यह है कि इसको आपने जो है पैरों पर बिल्कुल अच्छे तरीके से आपने लगाना है। ये आपने इस तरीके से इसकी बिल्कुल अच्छे से मालिश करनी है। ये देखिए जब आप इसकी मसाज कर रहे हैं, ये देखिए दही भी जो आपकी सफ़ेद है वो बिल्कुल काली पड़ गई है। तो इस तरीके से आपने अच्छे से मालिश करनी है। ये देखिए आप एक एक फिंगर को लें और इसको अच्छे से आपने ये step है मालिश करने के, इस तरीके से आपने मालिश करनी है। एक एक फिंगर को आपने रोल करना है। कई लोगों के जो है ना ये फिंगर्स के ऊपर यहाँ पर कालापन जमा होता है, तो उसको साफ करने के लिए ये step बनाया हुआ है। इससे एक एक फिंगर को आपने लेना है और इस तरीके से आपने रोल करना है ताकि जो आपके फिंगर के ऊपर कालापन है वो आपका बिल्कुल ठीक हो जाए। कई लोगों के होता है नेल के साइड्स में जो है एक्स्ट्रा स्किन होने की वजह से जो है वो स्किन बहुत काली काली हो रखी होती है, तो वो भी जो है अगर आप ये स्टेप करेंगे तो वो भी आपकी ठीक हो जाएगी। कई लोगों के यहाँ पे बहुत ज़्यादा कालापन होता है क्योंकि वो जो है हील पहन के रखते हैं तो हील हमारी यहाँ तक होती है और यहाँ पर जो है धूप लगने की वजह से टाइनिंग आ जाती है बहुत ज़्यादा, तो उसको दूर करने के लिए है। तो आपने इस तरीके से ये जो है मालिश करनी है। आपने दोनों पैरों पर सेम तरीके से आप इसी तरीके से मालिश करें और उसके बाद जो है सेम प्रोसीजर इसी तरीके से आपने जो है अपने दूसरे पैर पर भी सेम तरीके से इसी तरीके से आपने मालिश करनी है, ताकि आपका जो उंगलियों पे और आपके जो पैर है इन पर कालापन जो जमा हुआ है वो आपका बिल्कुल ठीक हो जाए। और ये आपने जो है पाँच मिनट के लिए इस तरीके से आपने दही से मालिश करनी है। और अब आपने दही से मालिश करने के बाद आपने जो है साफ़ पानी के साथ, पानी आप ठंडा भी ले सकते हैं, आपने साफ़ पानी के साथ जो है अपने पैरों को आपने धो लेना है। तो आप देख सकते हैं कि इनके पैर जब हमने PEDICURE नहीं किया था तो उस समय इनके पैर कैसे थे और इस समय इनके पैर कैसे हैं, ये देखिए। ये देखिए इनके जो उंगली के ऊपर जो कालापन था वो भी इनका जो है कम हो गया है। और आप ये PEDICURE जो है डेली कर सकते हैं अपने घर में। तो अगर आप सात दिन भी डेली इसी प्रोसीजर से इन्हीं स्टेप से PEDICURE करते हैं तो आप देखिएगा आपके पैरों पर कहीं भी कालापन नहीं होगा और आपके पैर जो है बिल्कुल सुंदर दिखाई देंगे और बिल्कुल अच्छे दिखाई देंगे। ये देखिए इनके पैर कितने साफ दिखाई दे रहे हैं। दही से मालिश करने के बाद आपने जो है टॉवल के साथ, स्मॉल टॉवल के साथ बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से आपने जो है अपने पैरों को पोंछ लेना है। आपने बिल्कुल टाइट तरीके से नहीं पोंछना है, बहुत ही soft soft हैंड से अपने पैरों को पोंछ लेना है इस तरीके से। उसके बाद मैं आपको बता दूं, जिन लोगों के नेल्स बड़े हैं वो इस शेपर का यूज़ करके अपने नेल्स को जो है परफेक्ट शेप में ला सकते हैं। जैसे कि ये देखिए इनके नेल्स तो है नहीं इतने बड़े, तो इस तरीके से अगर आप घर में PEDICURE करेंगे तो आपकी पैसे की भी बचत होगी, प्लस आपका टाइम भी बचेगा और आपके पैर जो है वो भी बहुत सुंदर दिखाई देंगे। धन्यवाद।